ग्यान गंगा में आपका स्वागत है आज हम जानेगे करपूर के चोकाने वाले लाव आज हम आपके करपूर से होने वाले तीन ऐसे काम बताने जा रहे हैं जिसे आपको रोजाना करना चाहिए ये उपाय मालक्ष्मी की आपके उपर क्रपा तो बनाएगे ही साथ ही आपको धन के नुकसान से भी बचाएगे पहला उपाय कुछ इस प्रकार है रोज सूर्य अस्त के समय घर में कपूर जलाए इस जलते हुए कपूर को घर के हर कोने में ले जाए ताकि इसका धुआ घर के सभी कोनों में समाहित हो जाए दूसरा उपाय यह है कि दिन में किसी भी एक समय तुलसी के पेड़ के पास या घर के मंदिर में भी कपूर जलाए एसा करने से मालक्षमी प्रसन्न होती है अब तीसरे उपाय को यदि आप रोच करते हैं तो आपको स्वास्त्य संबंधी परिशानियों से मुक्ती मिलेगी रोग एक ऐसी परिशानी है जिसके कारण धन की काफी हनी होती है इसलिए यह उपाय आपको धन के नुकसान से बचाता है उपाय इस प्रकार है आपको घर के बेडरूम एवं जिस कक्ष में बच्चे सोते है महाशाम के समय कपूर जलाना है इस कपूर से उत्पन्न होने वाले धुए का सार पूरी रात घर के सदस्यों पर बना रहेगा यह पूरी रात आपको नकारात्मक पूर्जा से बचाएगा और रोग उत्पन्न ही होने देगा इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धिन्यवाद ऐसे ग्यान वर्दक वीडियो रोजाना देखने के लिए ग्यान गंगा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे बारा जोत्रिलिंग नित्यदर्शन फेस्बुक पेज से जुड़े रहे